Hello friends, welcome back to my channel. Friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया से ही होंगे। घर का काम हो या किचन का काम, हमें किसी न किसी काम में परेशानी का सामना तो करना ही पड़ता है, लेकिन अपने कामों को कुछ टिप्स, ट्रिक्स और हैक्स के थ्रू करें तो यही काम बहुत आसानी से और चुटकियों में हो जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न लगाते हुए देख लेते हैं कि आज का पहला हैक क्या है। देखिए, मेरे पास मॉइस्चराइज़र का खाली डब्बा पड़ा हुआ है। सबसे पहले क्या करना है कि इसके स्प्रे पंप को निकाल लेना है। आपने इस पंप को फेंकना नहीं है, किसी बोतल में लगा के आपने इसका स्प्रे बोतल बना लेना है। और फिर देखिए, बोतल को चाकू से हमने इस तरीके से काट लेना है। ये बड़े ही अच्छे तरीके से कट जाएगा, इसे काटने में बिल्कुल भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस खाली डब्बे का जो इस्तेमाल मैं आपको बताऊंगी, आपने पहले कभी भी नहीं देखा होगा। ये तरीका बहुत ही बढ़िया तरीका है, आप इसे देखोगे तो हैरान रह जाओगे। तो देखिए, मैंने इसे इस तरीके से काट कर अलग कर लिया है। अब आपने क्या करना है कि कैंची से इसे बराबर से काट लेना है ताकि ये आपके हाथों में बिल्कुल भी ना चुभ पाए। तो देखिए, इस तरीके से मैंने इसे अच्छे तरीके से काट लिया है। इसी तरीके से आपको भी इसे काट कर अच्छे से शेप देकर तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, हम क्या करते हैं कि जब इस तरह के मॉइस्चराइज़र के डब्बे खाली हो जाते हैं तो हम उन्हें बेकार समझ के कचरे में फेंक देते हैं, लेकिन ये आइडिया देखने के बाद आप इस तरह के खाली डब्बों को कभी भी बेकार समझ के कचरे में नहीं फेंकोगे। तो देखिए, मैंने इसे अच्छे तरीके से शेप देकर तैयार कर लिया है। अब हमने क्या करना है कि दूसरे हिस्से को भी लेना है और उसे भी अच्छे तरीके से शेप देकर तैयार कर लेना है। मैंने एक ही डब्बे को काटा है, लेकिन इस डब्बे के मैं आपको दो इस्तेमाल बताऊंगी जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो देखिए, मैंने दूसरे हिस्से को भी अच्छे से शेप देकर तैयार कर लिया है। मैंने इस बोतल को खाली होने के बाद पानी से पाँच छः बार अच्छे से धो लिया था, लेकिन फिर भी इसे क्या करना है कि किसी कपड़े या नैपकिन पेपर से हमने दोबारा से साफ़ कर लेना है। चलिए देख लेते हैं कि इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पर मोबाइल चार्जर और ईयरफोन ले लिए हैं। हम क्या करते हैं कि जब सफ़र पे जाते हैं तो इन्हें ऐसे ही बैग में कहीं भी डाल देते हैं, घर में भी कहीं भी ऐसे ही पड़े रहते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि ये जल्दी ही ख़राब हो जाते हैं। ऐसे ही कहीं भी रखने के कारण इन पे कई बार गंदगी जमा हो जाती है और फिर वो अच्छे से साफ़ भी नहीं होती है। तो इसके लिए हमने क्या करना है कि इस तरीके से इनको अच्छे से फोल्ड कर लेना है और फिर ये जो डब्बा हमने काट कर तैयार किया है इसमें हमने इनको डाल लेना है। जब हम सफ़र पे जाते हैं तो कई बार क्या होता है कि हमें हमारा मोबाइल चार्जर या फिर ईयरफोन जल्दी से मिलते ही नहीं हैं, लेकिन इस तरीके से उन्हें एक डब्बे में संभाल के लेके जाएंगे तो बड़ी आसानी से मिल जाएंगे और गुम भी नहीं होंगे। और फिर देखिए, ऊपर से हमने इस तरीके से डब्बे को बंद कर लेना है। ये बड़ी आसान तरीके से बंद हो जाएगा। आपने इसे अच्छे से एडजस्ट करके बंद कर लेना है। अगर आप चाहें तो आपने क्या करना है कि ऊपर से थोड़ा सा कट लगा लेना है। तो देखिए, जिस तरह से मैंने इसे थोड़ा सा कट लगा लिया है, आप भी इसमें कट लगा सकते हो। ये बड़े ही अच्छे तरीके से बंद हो जाएगा। तो देखिए, मैंने इसे अच्छे तरीके से बंद भी कर लिया है।
इसमें ये कट लगाना ज़रूरी भी नहीं है, अगर आपको लगे तो लगाएं, नहीं तो नहीं भी लगा सकते। अब क्या करना है कि हमने किसी बेकार बोतल का ढक्कन ले लेना है और इस तरीके से ऊपर से इसको ढक्कन से बंद कर लेना है। ये देखिए कितने आराम से खुल रहा है और बंद भी हो रहा है। चलिए देख लेते हैं कि इसका दूसरा इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे ढेर सारे पेन ले लिए हैं, हम इसे पेन स्टैंड की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं कि अगला आइडिया क्या है। देखिए मैंने यहाँ पे मिठाई का खाली डब्बा ले लिया है। हम क्या करते हैं कि जब मिठाई के इस तरह के डब्बे खाली होते हैं तो हम उन्हें कचरे में बेकार समझ के फेंक देते हैं, लेकिन इसका हम बहुत ही बढ़िया इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे ढेर सारा सामान ले लिया है। सबसे पहले क्या करना है कि आपने इस डब्बे को अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से पहले से ही साफ़ कर लिया है। अब आपने क्या करना है कि इस तरह से आप इसमें अपना मेकअप का सामान डाल के रख सकते हो। आप इसमें अपने मेकअप का किसी भी तरह का सामान रख सकते हो। देखिए मैंने यहाँ पे ढेर सारे रबर ले लिए हैं। कई बार क्या होता है कि हमें टाइम पे रबर मिलते ही नहीं है, लेकिन इस तरीके से उन्हें संभाल के रखेंगे तो बड़े आसान तरीके से हमें मिल जाएंगे। आप इसमें अपने लिपस्टिक वगैरह डाल के रख सकते हैं। देखिए मैंने इसमें ढेर सारा सामान डाल लिया है। इसी तरीके से आप भी मिठाई के डब्बे का यूज़ कर सकते हो। मैंने इस मिठाई के डब्बे को बिल्कुल भी डेकोरेट नहीं किया है। अगर आप चाहें तो इसे डेकोरेट भी कर सकते हो, लेकिन ये देखने में ऐसे ही अच्छा लग रहा है। तो देखिए इस तरीके से हमने एक मिठाई के डब्बे में ढेर सारा सामान डाल के रख लिया है। तो देखा आपने, इस तरीके से हमारे सामान के लिए एक अच्छा सा ऑर्गेनाइजर भी बन गया और हमारा मिठाई का डब्बा भी वेस्ट नहीं गया। इसको भी हमने अच्छे तरीके से यूज़ कर लिया। आप इस तरीके से अपने सामान को ऑर्गेनाइज करके रखेंगे तो सामान बिल्कुल भी गुम नहीं होगा।
देखिए मैंने यहाँ पे टूथब्रश लिए हैं। हम जब सफ़र पे जाते हैं तो साथ में अपने टूथब्रश भी लेके जाते हैं। अक्सर हम क्या करते हैं कि टूथब्रश को ऐसे ही सामान में कहीं भी डाल देते हैं, लेकिन ये इन्हें डालने का सही तरीका नहीं है। इसके लिए आपने क्या करना है कि एक फॉइल पेपर ले लेना है। फॉइल पेपर के छोटे टुकड़े कर लेने हैं जितने में ब्रश के आगे वाला हिस्सा आराम से आ जाए। इसी तरीके से आपने भी फॉइल पेपर के छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं और आप जितने भी ब्रश सफ़र में लेके जा रहे हैं इस तरीके से फॉइल पेपर से उनको कवर कर देना है। जब हम अपना सामान निकालते हैं, अगर गलती से हमारे ब्रश नीचे गिर जाए तो गंदे हो जाएंगे, लेकिन इस तरीके से हम कवर करेंगे तो उनमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हमेशा इस तरीके से अपने ब्रश को साथ में सफ़र पे लेके जाएं। घर में भी कई तरह के कीड़े मकोड़े छिपकलियां घूम ही रहते हैं जो कभी-कभी इन पे अपना मुंह मार देते हैं। अगर आप चाहें तो इस तरीके से इन्हें घर में भी कवर करके रख सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, आप इसे मेरे कहने पर ज़रूर ट्राई करें और जब भी सफ़र पे जाएं तो अपने ब्रश को इस तरह से साथ में लेके जाएं। फॉइल पेपर से कवर करने के बाद आपने क्या करना है कि एक रबर लेनी है और जितने भी आपके पास ब्रश है सबको एक साथ रबड़ में डाल के रख लेना है। आपके सभी ब्रश एक साथ रहेंगे और गुम भी नहीं होंगे। चलिए देख लेते हैं अगला ट्रिक क्या है।
देखिए, मैंने यहाँ पे चाकू और चम्मच ले लिए हैं। हम जब सफ़र पे जाते हैं तो अपने साथ चाकू और चम्मच भी लेके जाते हैं, तो इनको खुला लेने से अच्छा है कि इनको कवर करके लेके जाएं। तो इसके लिए आपने क्या करना है कि फॉइल पेपर ले लेना है और फॉइल पेपर के छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं और देखिए इस तरीके से अपने चम्मच और चाकू को आगे वाली साइड से कवर कर लेना है। देखिए, मैंने चम्मच को आगे वाली साइड से ही कवर किया है। अगर आप चाहें तो पूरे चम्मच को भी फॉइल पेपर से कवर कर सकते हो। इसी तरह से चाकू छुरी के आगे वाले हिस्से को भी फॉइल पेपर से कवर कर लेना है। फल फ्रूट या सलाद काटने के लिए अगर आप साथ में चाकू छुरी लेके जाते हैं तो उसे फॉइल पेपर से इस तरीके से ज़रूर कवर करके लेके जाएं। इस तरीके से अगर चाकू छुरी को कवर करके लेके जाओगे तो हाथ कटने का डर भी नहीं बना रहेगा।
चलिए देख लेते हैं कि अगला हैक क्या है। देखिए, मैंने यहाँ पे भिंडी ले ली है। आप यहाँ पे किसी भी तरह की सब्जी लेके रख सकते हो। अब हमने क्या करना है कि एक चूड़ी ले लेनी है। आज मैं चूड़ी से सब्जी काटने का आपको ऐसा तरीका बताऊंगी जो आपने पहले कभी भी नहीं देखा होगा। तो देखिए, हमने इस तरीके से चूड़ी को खड़ा कर लेना है और इसमें जितनी भिंडी आ सकती है आपने डाल लेनी है। बस आपने एक बात ध्यान रखनी है कि आपने कांच की चूड़ी नहीं लेनी है, आप प्लास्टिक या मेटल की चूड़ी ले सकते हो। ये देखिए, इस तरीके से हमने चूड़ी को भिंडी के बीच में रखना है ताकि भिंडी को काटने में बिल्कुल भी दिक्कत ना आए। आप सिर्फ एक चूड़ी के इस्तेमाल से ढेर सारी सब्जियों को चुटकियों में काट के रख सकते हो, जैसे पालक मेथी हो गई, सरसों हो गई, बीन्स हो गई, गाजर हो गई और भी कई तरह की सब्जियां हैं जो आप चूड़ी में डाल के बड़ी आसान तरीके से काट सकते हो। ऐसे हम साथ में दो या तीन भिंडी को ही काट सकते हैं, लेकिन इस तरीके के इस्तेमाल से हम ढेर सारी भिंडी को एक साथ काट के तैयार कर सकते हैं। देखिए, मैंने कितनी सारी भिंडी को एक साथ काट कर तैयार कर लिया है। सब्जियां काटने में भी हमारा बहुत सारा समय बर्बाद हो जाता है, लेकिन इस तरीके के इस्तेमाल से हमारा समय भी बर्बाद नहीं होगा। देखिए, ढेर सारी भिंडी को मैंने बहुत जल्दी से काट कर तैयार कर लिया है। ये देखिए, हमारी भिंडी बिल्कुल भी बर्बाद नहीं हुई है। फ्रेंड्स, आप इस तरीके का इस्तेमाल ज़रूर करके देखना। वीडियो को अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।